सब्सक्राइब नहीं देखा है तो आपको वीडियो के लास्ट में उसका लिंक मिल जागा तो आप वहां से जाकर पहले देख लिए चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के लाल का बटन में जाएगा आपको सब्सक्राइब कर लिएगा तो चलिए स्टार्ट करने पहले का एक प्रशन लेते हैं जो मैंने दिया था आप लोगो को तो इसके अंतर बहुत आरे लोगों का अंसर सही है और बहुत सारे लोगों ने गलत आंसर निकाला है तो आप लोगों ने सही निकाला था या आप लोगों ने गलत निकाला तो इसका जो सही आंसर है वो 92,610 अब ये आया कैसे कई लोगों के प्रशन दिमाग में होगा ये 92,610 आया कैसे क्योंकि यहां पर कई लोगों ने क् इसमें डाइरेक्ट नहीं बढ़ेगा, क्यों नहीं बढ़ेगा, आपको बताता हूँ, क्योंकि अगर आप लोग ने 80,000 पांच प्रतिजत प्रतिवर्स बोल रहा है, तो पहला 5% जब आप निकालोगे, तो आप इसको कटा लो, तो यह हो जाएगा 85,40 तो यह हो जाएगा 4,000, ठीक है, होगे 85,40, 4,000 हो जाएगा, तब यह 4,000 जो है, अगले स दूसरे बारे में 84,000 हो जागा यह 4,000 बढ़ गया, तो 4,000 इसमें क्या होगे, एड हो गया, अब आड हुगे, बात भी 5% बढ़ेगा, प्रतिवर्स बढ़ रहा है, तो यह 84,000 में 5% बढ़ेगा, तो इसको आप कटालो, 84,000 में पांच परसेंट कटेगा, तो यह हो आप 84,000 में 4,200 को जोड़ दो, तो 4,200 को जोड़ दोगे तो यह हो जाएगा 88,200, हो जाएगा 88,200, अब इसका 5% आपको निकल रहा है, तो इसको काट दो, इसको काट दो, तो आपको जाएगा 5,10 की सुन, हात्या 5,848 और 41, हात्या 4, 5,840 और 4,24, अब आप इसको इसके अंद में क्या कर दो, प्लस कर दो, तो आपको जाएगा 92,610, ठीक है, इस प्रकार आपको बनाना था, आपने क्या किया, कि 5% को प्रतिवर 3 वर्च के सापसो बढ़ रहा है, तो आपने 15% से डारेक निकाल लिए, तो आपका अंसर कलात हो जाएगा, ठीक है, आपको इस प्रकार निकालना है, और shortcut इसका क्या होता है, जब आप इसका shortcut निकालने जाओगे, तो shortcut method है, A plus B plus A into B upon 100, अब ये किसके लिए अपलाई करना है, ये अपलाई करना है, ये वाले percentage के लिए, 5 की percentage के लिए, आप इसके इंदर में इसको put up करो, तो 3 साल बोला है, तो 3 साल में कैसे निक shortcut method से नहीं बनेगा, और ये मैंने percentage वाले chapter में आपको बताया है, 5 का, 10 का, 15 का, 20 का, आगे आने वाले सालों में, याने 2 साल, 3 साल के लिए, कैसे कैसे इंक्रीज होता है, ये आपको मैंने चक्रविक्ती भी आजब पढ़ा था, तब मैंने बताया भी था, ठीक है, आपको य 7.25, प्लस, अपॉन में 100, फिसको निकालोगे, यहां जाजागा, 15.76, 7.625, ठीक है, अब आपको क्या करना है, देखे, यह आगे आपको, तीन सालों को यहां पर, हमने क्या कर दिया, इन सालों के लिए, यह वाले फॉर्मूले में, 5% की साब से, प्लस प्लस कर दिया, इसक 15.7625, और अपॉन में 100, यह 0 से 8, 0 कटा, यह 0 से 8, 0 कटा, जब आप इसके अंदर में मल्टिप्लाइ करोगे तो आपका जाएगा 12610, अब इस 12610 को आप जोड़ दो 80,000 के अंदर में तो आपका जाएगा 12610, ठीक है, तो इस प्रकार आपको बनाना है, सबसे पहले बाद आपको यह जो percentage वाला method है, यह आप जाकर percentage वाले वीडियो में एक बार देख लीजे, अगर यह सब नहीं करना है जंजट, तो आप इस प्रकार बनाईए, इस प्रकार में बनाए पहला, दूतरा, तीन स्टेप के अंदर बन जाता है, बड़ा ही सिंपल, 80,000 को 5% निकाल लो अगर डारेक्ट नहीं चाहते है, आप इस प्रकार बनाना चाहते है, तो आपको यह याद रखना पड़ेगा, या तो यह formula के उपर में आपको put up करके निकालना पड़ेगा, तो यह जागा तीन सालों में 15.7625, 15.7625 को 80,000 के साथ में multiply कर दो percentage में, यह आप कटाओ गया तो आपका जाएगा 12610, इसको आप जोड़ो 80,000 में, तो आपका आंसर आजाएगा, ठीक है, तो आप यह दो प्रकार से इसको बना सकते हैं, लेकिन कभी ऐसा नहीं करना है कि आपको यह 5 इंटू 3 करकर 15% कर दिया और इसको डारेक्ट निकाल दिया, यह ऐसा नहीं होगा, ठी तो इस प्रकार आपको इसको बनाना है, आज का पहला प्रश्चित हैं, तीन संख्याओं का योग 112.165 है, यदि दो संख्या उसमें से है, यानि यह पहली है और यह दूसरी है, 25.5 और एवं 16.5 तो तीसरी संख्या ग्याद करो, कितना सिंपल प्रश्चित है, आप तीसरी स अब आप इसको क्या करते हो, इसके अंदर में मानस करते हो, किसके अंदर में मानस करते हो, किसके अंदर में मानस करते हो, किसके अंदर में मानस करते हो, तो आपका अंसर जो है, निकल कर आजाएगा कितना, 27.135, देखें, बड़ा ही जिंपल है, क्या किया हमने, तो इसका सारा स्कूल बता रहा हूं, स्कूल के बच्चे करते हैं, और यह प्रशन जो है, रेलवे में अभी पूछा गया प्रशन है, ठीक है, यही प्रशन, सेम प्रशन जो है, पूछा गया प्रशन है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, इन दोनों को जोड़ना है, इन दोनों को आइएगा आंसर ठीक है वह सबसे छोटी संक्या ग्याद कीजिए जिसे 15, 20, 36 और 47 से भाग देने पर हर बार 8 से बचे अब यहाँ पर क्या होगे अप्शन आपको दिया गया है लेकिन आप क्या करोगे यहीं पर बनाओ दे लेकिन आपको बिल्कुल नहीं करना है क्या बोला है यहाँ पर देखे साफ साफ बोलता है कि वह छोटी से छोटी से के ग्याद कीजिए जिसे 15, 20, 36, 48 से भाग देने पर हर बार 8 से बचे अब आपको जो है कर जागा यह पूरा कर जागा साथ सो बीस पूरा कर जागा ठीक है अब जाब इसको मुल्टिप्लाइकर होगा ता आप करके देख लेना क्या हो जागा 15, 64, 60 यहाँ पर बचा दो यहाँ पर है जीरो उत्रा फिर यहाँ पर होगा डिकटा दो यह 12, 120 अब यहाँपर अठी क्या हो जागा 120 यह कड गया पूरा कड गया मतलब सेसफल नहीं बचा मेरे पास तब मैं दूसरा लेता हो अब दीखे 720 हमने किया था अब मैं क्या करता हूँ 728 ले लेता हूँ, तब ही मेरे को दिखा कि 720 जो है वो पूरा कट जाता है लेकिन अब जो है 728 हो गया तो इसका मतलब यहां पर क्या बचेगा? 8 सेसफल बचेगा, बचेगा न? देखिए आप करके देख लीजे एक बर इसको आट सेसफल आपका बचा अब मैं 20 से एक बर करके देखता हूँ इसको 728 को जब आप 20 से करके देखोगे, तब भी आपके पास क्या बचेगा? सेसफल बचेगा 1 ठीक है अब 20 से भी जब आप इसको करोगे तो आपके पास में सेसफल कितना बचेगा? 8 फिर आप 36 से एक बहर करके देखो तो आपका सेस्पन बचेगा बचेगा 8 आप लिए जल्दी बन जाएगा खुए तो आप यह वाले प्रशन जब भी आपको दिखे यह दाटा कुछ भी दिया जा सकता है और यहाँ पर भी डाटा कुछ भी दिया जाजकता है तो आपको क्या करना है बोल रहा है कि जब भी हम उसको भाग करेंगे तो 8 से सफ़ल बजना चीए तो आप उप्षन में भाग करके एक पर देखियेगा तो आपको पता चल जाएगा ठीक है तो आप धार में करके देखिये उसको आपको आटोमेटिक जो आंसर निकल कर आ तो इस प्रकार के प्रश्न अक्सर एक्जाम में पूछे जाते हैं और यह प्रश्न पूछा गया तो उत्तर प्रदेश याने यूपी पुलीस के एक्जाम में ठीक है यूपी पुलीस SI के एक्जाम में पूछा गया प्रश्न है ठीक तो इस प्रकार के प्रश्न पूछे जात इसका वैसे ही कल आंसर मैं बताई दूंगा थिक आपको अगर नहीं बनता है तो मैं बतावनगा थिक तो आप पहले कोशिच करके देखेगा कि आपसे बनता है नहीं बनता है चौता प्रश्न देखते हैं, दो संख्याओं में आठ घटाने पर वे एक अनुपात दो के अनुपात में हो जाती है, संख्याओं का गुडन फल कितना होगा, आप आपके पास ऑप्शन दिया गया है और संख्याओं का गुडन फल पूछ रहा है, तो अब आप इस प्रश्न तो देखे, क्या बोलते हैं इसको, माना 5x और 6x, यह है, माना 5x और 6x है, ठीक है, अब क्या करना है इसमें, बोल रहा है कि दोनों संख्याओं में 8 घटाने पर, तो दोनों संख्याओं में 8 घटाने पर, 5x-8 और नीचे में 6x-8, अब क्या हो जाता है यह, इसके बराबर ह हो जाता है एक बटा दो के बराबर हो जाता है यह हमारा वन गया equation ठीक अब equation को तो solve कर लो, equation solve कैसे होगा, तो 2, 5, 10, x, 2, 8, 16, बराबर में क्या हो जाएगा, 6, x और minus में क्या हो जाएगा, 8, x, अब आप इसको क्या कर दो, cut कर दो, तो 10, 10 x और 6 x मानस करोगे तो हो जाएगा, 4 x, 8 और 16 मानस करते हो जाएगा, 8, अब x की value निकालनी है, तो x is equal to क्या हो जाएगा, 8 बटा 4, तो 4 एकम 4 दो दो, x की value कितने आ गई, 2, अब यहाँ पर क्या क्या बोला जा रहा है, कि संख्याओ का गुडन फल कितना होगा, अब यह संख्याए हैं, अब इनका गुडन फल, तो 5 x 2, तो 5 x 10, और 6 x 2, तो 12, और इन दोनों का गुडन फल कितना होजाएगा, 10 x 12, 120, ठीक, तो यहाँ आगे आपका आंसर 120, ठीक, इतना easy है, तो देखें, अब इतना लंबा चोड़ आपको करने की जुरुत में, अगर आप लोगों ने मेरा ratio वाला वीडियो देखा होगा, उसके अंदर मैं एक shortcut बताता था, कि क्या करना है, आपको यहाँ पर दो संख्याए दी गई है, अनुपात में दी गई है, तो 5 x 6, एकदम से ऐसे लिख तो 5 x 6, लेकिन यह जटके मन जागा एक second में, लेकिन मैं आपको बता है, और यह सबसे easy method होता है, इन प्रश्णों को करने के लिए, तो देखे, यहाँ पर सबसे पहला क्या लिखा हुआ है, पांच अनुपात 6, तो हमने लिख दिया 5 अनुपात 6, याने 5 बता 6, दोनों संख्याओं में 8 गटाने पर, और यह तभी बनेगा जब यहाँ पर दो यह एक का gap, इसका मतलब है gap बराबर करने की जुरत नहीं है, अब हम देखते हैं, यहाँ से यहाँ यह जा रहा है, तो 5 और यह difference कितना है, चार का, लेकिन हमको बोलाए कि दोनों संख्याओं में 8 गटाने पर, तो अब 4 को 8 किस प्रकार बनाते हैं, तो 4 को 8 बनाने के लिए multiply 2, और यही हमार आंसर था, यहाँ पर देखे, x बराबर 2 आया, यहाँ पर भी आगे x बराबर 2, 4 को 8 बनाने के लिए क्लिए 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 इसको बना सकते हो, अगर यह वाला आपको method आता होगा, तो देखिए मैं यहाँ पर calculation करता हूँ, द अभी मेरे को क्या दिखता है, क्या पर आपर आपर दिखता है, 5 से 1, 4 जाना है, लेकिन यहाँ पर भूल रहा है, 8, तब मैं 4 को 8 कैसे बना होगा, तो 2, अगर मेरे को मिल ए x की वेल्यू 2, तब मैं यहाँ पर क्या गर क्लिए 5 दूना 10 और 5, 6 दूनी 12, और 12 दाहम कितना हो मैंने दोनों मैथड आपको बता दिया है, आपको जो आसान लगे, और यह वाले प्रेशन में खास कर, आयू संबंदीत बहुत प्रेशन पूछे जाते हैं, अगर आप यह मैथड सीख जाते हो, यह वाला, तो आप अगर रेशियो का मेरा वीडियो नहीं देखा होगा, तो आपको समझ में जागा, जितने लोगोंने नहीं देखा होगा, तो वो जाकर देख लीजेगा, ठीक, यह दो मैथड है, पाचव प्रेशन की प्रेशन पर चलते हैं, पाचव प्रेशन के पास, इस पर करके अक्सर प्रेशन में पुछे जाते हैं, ध्यान लखेगा, एक फल विक्रेटा के पास कुछ सेब थे, क्या थे, कुछ सेब थे, वह 40% सेब बेज देता है, और अभी भी उसके पास में 420 सेब है, शुरू-शुरू में उसके पास कितने सेब थे, वीडियो को पहुश करिए और बनाईए, यह ऐसे प्रेशन में कई बार करा हुआ है, बहुत ह क्या थे, क्या बोल रहा है कि एक फल भी करेता के पास कुछ सेब थे, वह 40% सेब बेज दिया, कुछ सेब थे, मतलब, हम परसेंटेज को हमें साथ सो में लेते है, 40% सेब बेज दिया, तो कितना बचा, 60% सेब बचा, लेकिन और अभी भी उसके पास 420 सेब है, तो सुरू- सुरू में उसके पास कितने सेब थे, अभी देखे, 40% बेचा, तो हमारे पास कितना बचा, 60% बचा, और कितना बचा, 60% किसके बराबर बचा है, 420 के बराबर बचा है, 420 बराबर हो गया, बस हो गया, खतरमा आपको काम, 60 बटा क्या हो गया, 100 बराबर हो गया, 420 इसको इ साथ सो कितना सिंपल है बड़ा ही सिंपल है इस प्रकार के प्रेश्ण आप दो तीन चार पांच कर लोगे ना एक बाट तो आपको बड़ा आसानी से सब कुछने की कुशिश करिएगा कि एक फल भी करेता है उसके पास कुछ सेब थे कुछ सेब मारा है हमने हमें परसेंटेज में हमें साथ 100 परसेंट सेब थे उसके पास वह 40% पेज देता है 40% पेज दिये तो कितना परसेंट बचा 7% बचा लेकिन क्या बोला है यहाँ पर और अभी विए उसके पास में 420 सेव है अब वो 420 सेव किसके बराबर हो गया 6% के बराबर हो गया क्योंगी 40% बिचाता तो 6% के बराबर हो गया तो आप इसको कैकर तो यहाँ पर equation बढ़ा दो अब यहाँ से निकाल लो तो आपका आजाएगा 700 सेव थे उसके पास सुरू सुरू में ठीक है बहुत ही सिंपल प्रशन है चटवे प्रशन की तरफ चलते हैं ऐसे प्रशन भी बहुत कूछे आते हैं राम ने क्या बोल रहा है कि 375 रुपए प्रती दर्जन पर 20 दर्जन खिलोंने खरिदे थे कितने 375 रुपए प्रती दर्जन पर 20 दर्जन खरिदे थे ठीक है तो आप क्या करोगे 300 पच्छतर इन्टू 20 20 दर्जन खरिदा है वो तो इसका क्राम उल्य हमको निकल करा जागा, कितना आगया क्राम उल्य? 75,000 रुपए, कितना रुपए? बीस दर्जन बराबर कितना होगा, एक दर्जन बराबर कितना होता है, बारा, तो बीस दर्जन बराबर, तो बारा इंटू 20, तो कितना होगया, 240, 240 खिलोने को उसने कितने में बेचा, 240 खिलोने को प्रत्य खिलोने को 33 रुपए में बेचा, ठीक है, तो 33 का जब 240 के अंदर मे क्या कर दोगधें तो आपको निकल कर आ जाएगा 7 920 कितना आ जाएगा 3000 बैकरamtanane तो जब आप इसको माइनस कर दोगे, तो आपको कितना जाएगा, 420, ठीक है, 420 जो उसका है, 420 रुपए का फायदा हो गया, लेकिन अभी क्या बोल रहा है, यहां पर देखी, कि 33 रुपए की दर से बेज दिया, उसके लाब का प्रतीसत कितना है, अब लाब का प्रतीसत कैस उसको लाब हुआ है, तो इतने 7,920 रुपए में बेज दिये, 33 रुपए की दर से एक को, तो इतना हमारा फायदा हो गया, 420 रुपए को, अब परसेंट में निकालना है, तो कैसे निकालोगे, तो देखें के परसेंट में निकालने यह फॉर्मूला होता है, लाब प्रती क्रेमुल्य, यह हमेशा याद रखना, हमेशा पूछा जाएगा यह, ठीक है, कि लाब का प्रतीसत बताईए, लाब का प्रतीसत ऐसे निकाले आता है, लाब इंटु 100, और डिवाइड में होता है, क्रेमुल्य, तो क्या होगा, लाब कितना हुआ, 420 इंटु में 100, और क्रे क्रेमुल्य, यह सुन दी, क्या होगा, कड गया, 75 से आप इसको पताऊ गया, तो यह आ जाएगा, 5.6, तो हमारा आंसर जाएगा, 5.6 प्रतीसत जो है, उसका लाब है, ठीक है, प्रतीसत लाब कितना है, 5.6%, तो इस प्रकार आपको इसको बनाना है, याद रखिए, ध्यान स बना कर देखिए, फिर यह जो है, देखिए, ठीक है, और यह लाब प्रतीसत हमेशा याद रहेना है, कि लाब इंदू सवाब अठा क्रेमुल्य, तो उसका परसेंटेज निकलता है, ठीक, नेक्स्ट प्रसेंटेज चलते हैं, यह अक्सर पूछा जाने वाला कोशन है, अभ बना दिया जाए, आब इसको कैसे बनाएंगे, कितना मिला दिया है, सबसे पहले आपको यह जो पता होनाची, तो 70 लिटर का मिक्सर, अब इसमें कितना परसेंट है? 10% जो है वो क्या है पानी है इसका मतलब है 7% जो है पानी है ठीक है 7 जो लीटर है वो क्या है पानी है अब आप 7 लीटर जब पानी है तो 63 लीटर क्या होगा दूद होगा होगा 63 लीटर 70 में से तो दूद हो गया ठीक अब बोलता है कि इसमें कितना पानी मिलाया जाये कि नए Mikshran में दूद और पानी का नुपा हुला है ती में नुपाते हैं अब कितना पानी हम मिलाते हैं X पानी ही जाये दिशान से क्या किया जा रहा है सबसे पहले आपको Mikshran में से 70 L क्या है? 63 L दूद और पानी अब बोलता है कि इसमें कितना पानी मिला जाए तो हमने मिलाया एक्स पानी याने एक्स प्लस 7 हो गया एक्स पानी मिलाने बाद कितना हो जाया बोल रहा है तो एक बटा तीन हो जाती है यह बन गया एक एक्क्वेशन को क्या कर दो इक्क्वेशन को क्या करना पढ़ेगा तो equation solve देखे कितना easy तरीके इस equation solve हो जाएगा 3 बटा 1 है sorry 3 बटा 1 है यह उल्टा लिखा दिया तो यहाँ पर जाएगा 63 इसका cross multiply इधर हो जाएगा इसका cross multiply इधर हो जाएगा तो यह हो जाएगा 63 तो यह हो जाएगा 3x और plus हो जाएगा 7 तिया 21 हो गया अब क्या करोगे तो 63 में से 21 को आप क्या कर दो minus कर दो हो जाएगा तो 42 बराबर हो जाएगा 3x और x बराबर क्या हो जाएगा तो 42 upon 3 यह हो जाएगा 3 एकम 3 और 3 तिया हो जाएगा 3 चौक 12 चौदा लीटर जो है इसके अंदर में पानी और मिलाया जाएगा तो यह आप कांसर आगया है ठीक देखे समझेगा बड़ा ही सिंपल है पूछ नहीं किया है इसके अंदर में थोड़ा गलत विला थूगे तो एक्षिल में यहां पर फिर से बताता हूँ पूछ नहीं करना है देखे क्या करना है यहां पर अलग से एक बार फिर से देख लीजेगा अगर नहीं आया समाझ में तो 70 लीटर में कितले लीटर पानी है 7 लीटर पानी है क्योंकि हमने निकाला 10 परसेंट पानी तो पानी हमको मिला 7 लीटर तो आप हमारा एक्वेशन कैसे वजा का दूद और पानी तो दूद कितना हो गया 63 हो गया और पानी कितना हो गया 7 हो गया अब बोलता है कि इसमें कितना पानी है अगर दूद बोलता तो पानी में एक्स करते है लेकिन अभी क्या बोल रहा है दूद मिलाने के लिए बोलता है तो दूद में एक्स करते है अभी पानी मिला तो कितना हो गया तीन बटाएक तो यह एक इक्वेशन बन गे इसको इसको और इसको इसको तो 3X प्लस साथ या 21 और बराबर में 63 21 इधर जलाएगा तो माइनस हुजाएगा तो 3X और यह हुजाएगा 42 X बराबर हुजाएगा 42 बाइ 3 तो इसको आप कटाओ करते है जाएगा 14 तो 14 लीटर जो है इने कम 3 और 3 चौक 12 तो यह उगया 14 लीटर जो है पानी और मिलाया जाएगा तो बड़ाए सिंपल था ठीक आठवा प्रेशन देखते हैं आठवा प्रेशन बड़ाई इंट्रेस्टिंग प्रेशन है एक धन रासी तीन वर्सों में साधरण ब्याज पर 815 और चार वर्सों में 854 हो जाती है बहुत धन रासी है यह वाला कोशोन मैंने कई बार कराया है इसका बहुत सिंपल सा तरीका बताया जहांके आप भारगाव क्लासेश यूटूब पर सर्च करिए भारगाव क्लासेश SICI बस इतना डालोगे तो आपको मिल जागा वीडियो और वहाँ पर जाके देखो इसके कई प्रेशन मैने जो है कराया हुए इसको बनाने का सबसे सिंपल तरीका होता है यहां पर तीन वर्स कर तीन वर्स यहां पर चार वर्स कर चार वर्स तीन वर्स में कितना हो जाता है तो 815 और चार वर्स में कितना हो जाता है तो 854 ठीक है और यहां पर अब इन दोनों का डिफरेंस देख लो यह हो जाता है 39 ठीक है अब एक साल का कितना हो जाiteit का mushroom एक satsal अपॉन तो क्या हो जाएगा 39 हो जाएगा एक साल का तो तीन साल का कितना हो जाएगा यहाँ पर देखे तीन साल है एक साल का 49 तो तीन साल का तो 39 इंटू 3 तो कर दो गया आप तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 117 ठीक है कितना हो गया तीन साल का जो हो जाएगा 117 तो ठीक है कितना सिंपल है कुछ भी तो नहीं किया क्या किया इसका वीडियो एक बार जरू देख लिएगा यूटूप पर जाकर एसाइसी आईगा भार्ग गलासिस तो आपको यह बिल्कुल समझने जाएगा तो यहाँ पर देखो तो कितना हो जाता है एक साल और एक साल बराबर क्या हो जाएगा तो तीन साल बराबर कितना लगेगा यह तीन साल बराबर ब्याज हो जाएगा तो आप इस प्रकार इसको बनाओगे ठीक है सिंपल है कुछ भी नहीं करना है बस एक बार यह वीडियो देख लीचेगा आप से बड़े आसानी से समझना जागा नवा प्रेशन देखते हैं नवा प्रेशन तो बड़ा ही सिंपल प्रेशन है आप इसको वीडियो को पॉस्ट करके तुरंत अंसर पता दीजेगा ठीक है दो पाइप एक टैंक को क्रमसर 40 मिनट और 30 मिनट में भर सकते हैं यदि दोनो पाइप को एक साथ खोल दिया जाये तो टैंक भरने में कितना समय लगेगा ठीक है कितना समय लगेगा चैच और 24 आगे आंसर ठीक कितना समय लगेगा चोवीश मिनट जो है लगेगा ठीक अब कैसे आया आंसर इतना जल्दी तो देखे क्या करना है इसके इंदर में कुछ भी नहीं करना है क्या करना है कुछ भी नहीं करना ऊपर होता है गुड़ा और नीचे होता है प्लस उपर गुड़ा और नीचे होता है प्लस तो यहां पर होगे गुड़ा और नीचे होता है प्लस यह सुनी से यह सुनी से यह सुनी से यह सुनी से कट गया कड़िया चैच चोब कितना हो गया, 24 मिनट हो गया आप काम से खतब, देखें यह जो है, टाइम एंड वर का कोशन है, और यह आप जाकर भारगाओ, क्लासे यूटूब में टाइप करकर, उसके सामने टाइम एंड वर कर दीजे, पूरा कोशन इसका खुल कर आ जागा, और एक एक मैथाड ज तो आजाएगा, एंटूब का मतलब 40, 60 और नीचे 100, यह दुनों को जोडने के बागना, तो आगया, 24 मिनट, एक सेकंड में आपका आंसर जोगा, निकल कर आजाएगा, तो इस प्रकार आपको जो है, यह प्रशनों को बनाना है, ठीक, एक प्रशनों और कर लेते हैं, तो तो इसको निकाल लेते हैं, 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 तो इसको निकाल एक्सवट थाइस प्लस इसका भी आप निकाल लो तो पचास का निकालने लिए का नमड़ेगा पाँच सी तो पाँच इन्टू पाँच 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 परचीस दुनी पचास ठीक इस प्रकार निकालने के बाद में आप क्या करो गए जोड़ी बिनाते हैं न यहां बना गुलन खंगे तो जोड़ी बिनाओ तो दो चार जो बहार हो गया एक दो अंदर आ गया तो चार अंडर रूट तू यहां पर हो जागा ठीक फिर प्लस पांच वाला बाहर निकाल दो तो पांच अंडर रूट तू यहां पर क्या हो गया बज गया अब क्या करतो आप इसमें से इसको मायनस कर देते हैं यह क्या हो जागा प्लस तो पांच चार हो जागा नौ और अंडर रूट हो जागा तू ठीक और यहां पर हो जा तो आपके आज का जो है math का 10 प्रश्न और आपको जो मैंने प्रश्न दिया है उसको आपको बनाना है यह वाला प्रश्न मैंने दिया आपको तो comment section में इसको करकर बनाईएगा ठीक तो आज की वीडियो में इतना ही था अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक अगर आज लाइक नहीं मिले तो मैं वीडियो बनाना यह वाला जो है math का बन कर दूँगा ठीक है तो आप लाइक करिये मैं अच्छा वीडियो और बनानी कोशिश ज़रूर कर दूँगा तो आज की वीडियो मितना ही था जा हिन जा भारत